नहीं रहे समाजवादी पार्टी के संस्थापक और यूपी के पूर्व मुख्यमंत्री मुलायम सिंग यादव 82 साल की उम्र में हुआ निधन पिछले कई दिनों से अस्पताल में चल रहा था इलाच मुलायम सिंग यादव के निधन पर देश भर में शोग राश्मती और प्रधान मंत्री मोधी समेथ सभी दल के नेताओं में जताया दुख कल सैफई में होगा अंतिम संस्कार मुलायम सिंग यादव जी उनका जाना देश के लिए एक बहुत बड़ी ख्षती है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी के गुजरात दौरेक आज दूसरा दिन भरूच में कई परियोशनाओं का खियाओ खाटन और श्रिला मियास आमादमी पार्टी के गुजरात अध्याक्ष गोपाल इटालिया पर पिया मोधी के खिलाप अपशब्द का आरोप बीजेपी ने जारी किया वीडियो आज बीजेपी नेता हरिश खुराना दर्ज कराएंगे केस चुनाव चिंद को लेकर एकनाच शंदे और उधव छाकरे को आज करना है फैसला चुनाव आयोग को बताएंगे सिंबल और पार्टी का नाम आयोग ने दोनों गुटों से मांगे हैं तीन-तीन विकल्द जब कश्मीर के अनांथनाग में इस तो अक्षा बलों ने दो आतंकियों को मार गिरा है रविवार रात को शुरू ही मुझ भेड सार्च ओपरेशन आप भी जारी पश्ट्यम बंगाल में कोलकाता के नस्दीएक दो समुदाए के बीच हिंसक जड़प बीजेपी की केंद्रिये बल को तैनात करने की मांग की गई हाई कोर्ट में भी जनीतियाच का दायर पुलिस कस्टिए से फरार गैंग्स्टर दीपक टीनू की गल्फिंट से पूँचलाशने बड़ा खुलासा जेल में ही रची गई फरार होने की साज़ेश पून के सरिये गल्फिंट से लगातार संपर्प में था टीनू उत्राखांड, उत्रप्रदेश, पश्चिम, मध्यप्रदेश और पूरवी, राजस्थान, भारी बारिश की चिताबनी, लखनाउ, नौईडा, गाज़ेबा समिल बारहा जिलों में आज बंद रहेंगे स्कूल लगातार बाइश से लोग परिश्चा झाल